हेलो एवरीवन, आज के market analysis वीडियो में हम बात करेंगे Nifty और bank Nifty का एनालिसिस। और कल bank Nifty की है वीकली ऑप्शन की एक्सपायरी, तो कल bank Nifty में बड़ा खेल हो सकता है, बड़ा मूव आ सकता है। और Nifty Bank Nifty का एनालिसिस पहले आप एक बार यहाँ देखिए। एफ I D I का डाटा देखते हैं तो डी आई आज भी नेट बाइंग में है, एफ आई भी आज नेट बाइंग में है। तो डी आई का अगर आप कल का डाटा देखते हो 4th March का, तो कल भी वो उन्होंने अच्छी बाइंग की थी। तो एफ I D I की तरफ से कोई दिक्कत नहीं, दोनों तरफ से हमें बाइंग देखने को मिल रही है। तो अब बात कर लेते हैं कि कल के लिए Nifty के क्या लेवल हो सकते हैं, कहाँ एंट्री पॉइंट बन सकता है। तो अगर Nifty की बात करें हम तो देखिए एक ये सपोर्ट लेवल है बाईस दो सौ सत्तर के पास, तो यहाँ कहीं मिलता है तो वहाँ पे आप बाइंग करके चलिए, लेकिन सेटअप की वेट करके जैसे कुछ एक दो कैंडल फॉर्मेशन हो जाए, सेटअप बन जाए कुछ कैंडल फॉर्मेशन का, उसके बाद एंट्री लीजिए। और अगर इन केस फ्लैट ओपन होता है तो आप फिर वेट कीजिए इस लेवल के नीचे के आने तक। और अगर बड़ा गैप डाउन ओपन हो जाता है तो फिर शायद आपको आ, नीचे से ही मोमेंटम मिल जाए, नीचे से ही प्राइस अप आ जाए। तो यहाँ पर आप एक ट्रेंड लाइन भी लगा सकते हो, अगर इन केस मान लीजिए फ्लैट ओपन होता है तो ये आप ट्रेंड लाइन लगा सकते हो इसको कि अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है तो अप साइड में आप इसको बाइंग करके चलिए। सेल में तभी देखिएगा अगर ये बाईस चार सौ पचास के आसपास कुछ सेल सेटअप बने तभी, अदरवाइज चांस अदरवाइज यही देखिए कि अगर कुछ बाइंग साइड में अपॉर्चुनिटी मिले तभी। Because अगर हम ऑप्शन का डाटा देखते हैं तो अगर नेट ऑप्शन का ओआई देखते हैं तो ये बाईस दो सौ ट्वेंटी टू टू हंड्रेड के पास एक अच्छा सपोर्ट लेवल है जो हमें यहाँ पर प्राइस एक्शन में भी देखने को मिल रहा है। और उसके बाद है ट्वेंटी टू का रेजिस्टेंस बात करें तो यही है अभी ट्वेंटी टू फोर हंड्रेड और फाइव हंड्रेड, तो इस बीट इस बिटवीन आप प्रॉफिट बुक कर सकते हो। और ट्वेंटी टू के आसपास मिले तो वहाँ पे बाइंग का लेवल है, या ये भी आप देख सकते हो कि ट्वेंटी टू वन सेवेंटी के एक ये सपोर्ट लेवल है कि अगर यहाँ से ब्रेक होता है तो आप सेल राइज भी कर सकते हो, बट मैक्सिमम ये बाईस एक सौ सत्तर तक यहाँ से शायद फिर एक बाइंग साइड में अप साइड में आपको मोमेंटम मिल सकता है। और उसके बाद तो नीचे बिग सपोर्ट यही है, प्राइस एक्शन में भी आपको दिखाई दे रहा है, ये ट्वेंटी टू का लेवल है जो बाईस हज़ार का। अब बात कर लेते हैं Bank Nifty की। तो ये Bank Nifty का चार्ट है। Bank Nifty में देखिए आज मैंने आपको ये टेलीग्राम में डाला था कि जैसे bank Nifty still in range forty seven two hundred to forty seven five hundred, but break this level you can play with small SL, otherwise play in range. तो इसका मीनिंग ये था कि यहाँ पे आप देखो कि Bank Nifty में काफ़ी अच्छी लर्निंग आपको देखने को मिलेगी।
और ये मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो हमारा टेलीग्राम चैनल है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट में पिन किया हुआ मिल जाएगा, लिंक पर क्लिक करके ही ज्वाइन करें। तो इसमें ये देखिए ये एक सपोर्ट लेवल था यहाँ पर, तो यहीं से वापस देखिए प्राइस आज वहीं पे इसने लो बनाया और उसके बाद ये प्राइस देखिए प्राइस नीचे भी आ रहा था लेकिन पिछले वाले जो स्विंग लो था उसको ब्रेक नहीं कर रहा था, तो हायर हाई बनाता जा रहा था इंट्राडे में। तो इसलिए फिर ये क्या किया कि इसने जैसे ही देखिए यहाँ से ब्रेक किया, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी ये टू टाइम्स टेस्ट हो चुका था, डबल टॉप बन गया था, तो ब्रेक होते ही ये लेवल, ये जो रेजिस्टेंस लेवल था ब्रेक होते ही फास्ट इसमें 200 प्लस मोमेंटम आ गया। उसके बाद फिर ये देखिए वापस ये लोअर लो बनाना स्टार्ट कर गया, बट ये जो लेवल था रीटेस्ट वाला इसको ब्रेक नहीं किया। तो अगर कल की डे में अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करता है, ये जो हमने लगा रखी है, तो इसको आप सेल ऑन राइज कर सकते हो मैक्स ये फोर्टी सेवन टू हंड्रेड पर। अगर ये ब्रेक करता है तो देन फिर फर्दर आप सेल ऑन राइज कर सकते हो। और इन केस द्वारा फिर फोर्टी सेवन टू हंड्रेड के पास कोई सेल बाइंग सेटअप दिखाई दे तो आप बाई करके चल सकते हो, या फिर अगर फ्लैट ओपन होता है तो अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक नहीं करता है तो आप ये इमीडिएटली टारगेट रहेगा फोर्टी सेवन सेवन फिफ्टी का, देन फोर्टी सेवन नाइन हंड्रेड और फोर्टी एट टू फिफ्टी का, ये आपके टारगेट रहने चाहिए। और बिलो आप जब भी सेल ऑन राइज करें तो sell on rise proper trailing stop loss का, चाहे बाइंग करो चाहे सेल करो, दोनों साइड में आप स्टॉप लॉस के साथ ही ट्रेड करें। और अगर कल जैसे हीरो जीरो में प्ले करते हो तो उसमें भी ट्राई यही करें कि मैक्सिमम ऐसा नहीं किए कि ट्रेड में अपना सारी क्वांटिटी लो, कोशिश ये करो कि अपने जो कैपिटल का एक या दो परसेंट ही अपना रिस्क लीजिए, उसी के कारण अपना ट्रेड बनाइए। और BANK NIFTY का अगर हम देख लेते हैं यहाँ पर ऑप्शन का डाटा भी एक बार, तो ओ आई डाटा देखते हैं तो यहाँ पर भी आप देखिए ये फोर्टी सिक्स थ्री हंड्रेड के पास अभी हम एक सपोर्ट लेवल और फोर्टी सेवन के पास, तो ये डाटा हमें दिखाई दे रहा है कि नीचे से भी अभी सपोर्ट दिखाई दे रहा है और ऊपर रेजिस्टेंस है फोर्टी एट का और फोर्टी सिक्स का माइनस है, फोर्टी एट का मेजर है। तो अब जब अगर लाइव देखते हैं तो लाइव आप देखते हो तो इसमें पीसीआर भी अभी one two one point two six है, तो अभी है, बायो डिप्स का भी है, तो कोई डिप से दिखाई दे तो वहाँ पर आप इसमें एंट्री कर सकते हो। पुट राइट भी काफ़ी अच्छी ऐड हुई है। तो ये था आज का एनालिसिस। आप अपना एंट्री लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइस सलाह लीजिए और साथ में अपनी सेल्फ स्टडी जरूर कीजिए। आई होप वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।